Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 22 एस्पिरेंट के दिमाग में अभी एक ही सवाल बार बार उठ रहा है कि आखिर नीट 22 का एग्जाम कब कंडक्ट होगा। एनटीए ने अभी इसके बारे में कोई भी संकेत नहीं दिए हैं और न ही कोई ऑफिशियल नोटिस दिया है और इसके application form भी अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं। लेकिन सीबीएसई की board exam का नोटिस आने से ये क्लियर जरूर हो चुका है कि नीट 22 का एग्जाम मई जून में तो कंडक्ट नहीं हो सकता, क्योंकि सीबीएसई के board exam 26 अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं और ये मई जून तक चलेंगे। हालांकि इसकी डेट शीट अभी आई नहीं है, ये एक दो दिन में जारी हो जाएगी। इसी बीच काफ़ी सारे स्टेट बोर्ड्स के एग्जाम भी मई जून में कंडक्ट हो रहे हैं। नीट पीजी का एग्जाम भी जो ट्वेल्थ मार्च से स्टार्ट होना था वो भी पोस्टपोन हो चुका है। तो नीट 21 की counseling भी अप्रैल तक चलेगी। इन सब बातों को देखते हुए नीट 22 की एग्जाम जुलाई मंथ में हो सकती है। इससे पहले एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी कम बन रही है। तो जो कैंडिडेट नीट 22 की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको टू मंथ्स का समय और मिल जाएगा। हमने नीट 21 की एग्जाम में देखा था कि पेपर लेवल डिफिकल्ट होने के बाद और पेपर पैटर्न चेंज होने के बाद भी स्टूडेंट ने अच्छे मार्क्स गेन किए थे, क्योंकि उनको काफ़ी समय मिल गया था। तो समय का बहुत ही इफेक्ट होता है आपको अच्छे मार्क्स गेन करने के लिए। आप भी अगर नीट 22 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस समय का सदुपयोग करें। जुलाई का टारगेट लेके चलें, सिलेबस पहले कंप्लीट कर लें और रिवीजन पर काफ़ी ध्यान दें। आपका सिलेक्शन अवश्य ही होगा। इसके बारे में जो भी अपडेट मिलेगा, application form जब स्टार्ट होंगे या फिर एग्जाम डेट का अनाउंसमेंट होगा तब हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। फिलहाल आप अपने स्टडी जारी रखें ताकि आपको अच्छा medical college मिल सके 22 की एग्जाम दे करके। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।